तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब शैनल इस्टडी जोन पर दोस्तों सतरा आजार प्लस पोस्टों की कटप को लेकर आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है क्योंकि न्यूज रिपोर्टिंग के अनुसार आप सभी के लिए ए यहां पर पक्की होने वाली है जिस तरह के जो कटप न्यूज चैनल द्वारा जो बताई गई है और जो आंकडे निकल कर आ रहे हैं वह बहुत ही ज़्यादा स्वाकिंग है और साथ ही दोस्तों यहां पर एक और अपडेट है आप सभी 17,000 की जो बेकैंसी है उसी के रिगा इसके रिगार्डिंग कमेंट भी आ रहा था कटप को लेकर की सर कटप जो है अब क्या जा सकती है और इसको लेकर हमारे चैनल पर पोल भी करा गया है और उस पोल के माध्यम से भी कम से कम यहां पर सबसे ज़्यादा कैटेगरी वाइस अगर देख ले या आप सभी के पोस् सकते हैं कि लगभग 60% उमिद्वारों के नंबर जो है नंबर आफ इसकोर जो है या पोस्ट वाइस या कैटेगरी वाइस उनके नंबर इतनी ही बन रहे हैं पर दोस्तों क्या इतने नंबर पर उनका अपने कैटेगरी वाइस में सेलेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता है क् अगर जो cut up की ratio इतनी नहीं होगी तो उन उमिद्वारों का क्या होगा क्योंकि आप सोच सकते हैं कि post wise category wise कितने कितने पोस्ट हैं और उस पोस्टों पर अगर उस category wise आप सभी किसको नहीं बनेंगे तो आप सभी इस पोस्ट से पहले ही बाहर होने वाले हैं तो दोस्तों पूर 30 रिगार्डिंग आप सभी के लिए एक बहुत ही important update है जो मैं आप सभी को बताने वाला हूं क्योंकि वह चीज बहुत ही ज्यादा important है आप सभी के लिए तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आप सभी को cut up जो वाइस हो है क्योंकि जो answer की जारी की गए है और जिसमें scoring कराई गई है और कई सारे channel दोवारा या आप tutor पर या आप telegram पर भी जो इसके score जो है सांजे किये गए है उमिदवारों दोवारा उनके score क्या बन रहे है तो दोस्तो इन आखड़े पर क्या उमिदवार इस टैंड ले सकते हैं इस post के लिए इस vacancy के लिए या पहले ही round की जो अंक्तिम्ती थी है उसमें वो out होने वाले है तो दोस्तो पूरी information मैं आप सभी को बताने वाला हूं क्योंकि इस भरती की process जल्द ही पूरी होने वाली है तो पूरी तरह से आप सभी के लिए मैं step by step हर एक आखड़े को बताने वाला हूं सबसे पहले आप सभी को पता है कि इसमें other category के भी लोग दोस्तो other state के भी लोग यहाँ पर जो है जुसमें की form fill किये हैं इन पोस्तों से out होंगे और जो बाकी जो बचे हैं वो यहाँ पर general के अंदर fight होंगे तो जो general की cut up है वो almost increase हो जाएगी क्योंकि सारे जो है आप category wise वो other state के direct ही general में count किये जाएगे पर दोस्तो general में count होने के बाद जो आप सभी की cut up है general की वो क्या जाने वाली है क्योंकि दोस्तों other state के चलते जो general की cut up है वो बहुत ही ज्यादा high होने वाली है यानि कि अगर आपके 60 या 65 प्लस नंबर बन रहे हैं तभी आप general ne fight कर पाएगे वरना आप इस post के लिए यहाँ पर disqualified कर दी जाएगे तो चलिए दोस्तों start करते हैं और आपको cut up की पूरी आकड़े जो है वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ क्या है वो आकड़े सबसे पहले दोस्तों जान लेते हैं दोस्तों चैनल में पहली वार विजिट कर रहे हैं तो जरू सब्सक्राइब कर लेजेगा लाइक कर दीजेगे क्योंकि एक लाइक से हमें वीडियो बनाने में काफी ज़्यादा motivation मिलती है इसलिए दोस्तों एक लाइक जुरू करिएगा कंपा हमारे स्टड़ी सोन को और दोस्तों जा ज़्यादा-इस वीडियो को शेर गरीएक ऊपलाई दोस्तों अर्च से अधर और 20% candidate है वो इसमें other category wise भी हैं OBC, General, EWS, ST, ST के अब गए हैं जिने यहाँ पर direct ही दोस्तो category में general में fight करना पड़ेगा क्योंकि उस notification के regarding other state को general के अंदर ही count किया जाएगा तो पहले कि जो आकड़े थे वो कुछ और बन रहे थे और कई जगाओं पर और कई पर दोस्तो यहाँ पर जो आकड़े को सांझा करकर जो according करकर जो पूरे तरह से जाच करकर और जो previous year की vacancy को भी लेकर जो आकड़े निकल कर आ रहे हैं क्योंकि other state और state के उसमें जो आखड़े निकल कर आ रहे हैं दोस्तों वो यहाँ पर जो है 62 से लेके 64 के बीच में निकल कर आ रहे हैं अगर जेनरल के कैंडिडेट हैं अगर 62 या 64 के बीच में अगर आखड़े आपके बन रहे हैं तो आप इस पोस्ट के लिए सेलेक्टेड हैं वरना आप sports से direct ही disqualified होने वाले हैं साथ ही दोस्तो अब दोस्तो बात कर लेते हैं कि जो OBC की cut up क्या जाने वाली हैं क्योंकि दोस्तो इन category को other state से कोई मतलब राता नहीं है क्योंकि other state वाले OBC सारे general में count होते हैं तो यहां पर दोस्तो अगर आपके यहां पर जो है तीरपन या पच्चपन के बीच number of score बन रहे हैं तो इस बार आप 100% OBC के अंदर selected होने वाले हैं EWS के candidate के जो आंकड़े हैं इस बार थोड़े से कम देखने को मिले हैं OBC के अनुसार क्योंकि पहले के पोल में अभी के पोल में जो ट्वीटर पर पोल हुए उस पर भी और साथी जो मिदवारों दोरा टेलीग्राम पर भी पोल किया गया है उसके अनुसार भी EWS की जो संख समी हुई है अगर इसके बीच EWS वाले candidate के नंबर बन रहे हैं तो वह इस बार 100% selected हैं अब दोस्तों बात कर लेते हैं SC और SD की cut-up क्योंकि इन दोनों के cut-up जो है almost same है आप यह का सकते हैं कि थोड़े से उंची नीचे जो है highlighted करकर आप सभी को यह आकड़े मैं एक ही में बताने वाला हूं क्योंकि दोस्तों जो आकड़े हैं इसमें लगबग आप मान सकते हैं 40 या आप सभी के 45 के बीच इन दोनों category में एक या दो number आप अपने से increase या decrease कर सकते हैं अगर इतने 40 और 45 के बीच में अगर number of score आपके ब action होने की पूरी chances बन रही हैं तो जो आखड़े हैं जिसमें की जो important जीज़े एंसर की जारी होने के बाद जो आखड़े हैं वह लगतार यहाँ पर change कर दिये गया हैं और दोस्तों answer की जारी होने के बाद मैंने आपको दो या तीन दिन बाद ही यह वीडियो दिया है क्योंक आप तभी तक पहुचा दिये अगर इतने number of score हैं तो आप इस select इस 17,000 प्लस पोस्ट के लिए आप 100% select होने वाले हैं होने वाले हैं तो दोस्तों अभी के लिए अपडेटिक अलगर आ रहे थी अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी confusion या कोई भी doubt है या कोई भी क्यूरिज है तो comment के माध्यम जूरू पूचिएगा हमारे चलने study zone के माध्यम से आप सभी को reply किया जाएगा तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में ता पर दोस्तों जाहें दे